Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं, मैं सभी का स्वागत करती हूँ। प्रियो, आज मेरी सोल फैमिली को सर्व पितृ अमावस्या की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सबों के पितृगण मोक्ष को प्राप्त हों और उनकी बहुत बहुत आशीर्वाद आपको मिले। आप और आपके ट्विन की जर्नी पूरी होए, मैं ईश्वर से यही प्रार्थना करती हूँ और आप भी आज यही प्रार्थना करें। तो प्रियो, चलिए आज चलते हैं विषय पर, जो है कि डीएम की awakening पेनफुली क्यों होती है डीएफ से। हम जानते हैं कि इस जर्नी में डीएम और डीएफ दोनों की awakening होती है। पहले डीएफ की awakening होती है, फिर डीएम की होती है। दोनों का एक ही प्रोसेस है, दोनों ही पेनफुली सिचुएशन से होकर गुजरते हैं। लेकिन अधिकांश डीएफ ये कहती है कि हमारी स्थिति बहुत ज़्यादा पेनफुली होती है। डीएम को कभी भी ये समझ नहीं आता और डीएम इसे फील भी नहीं कर पाते। लेकिन सच्चाई कुछ और है। डीएफ से ज़्यादा पेनफुली सिचुएशन डीएम की होती है। डीएम की awakening बहुत ज़्यादा पेनफुली होती है और वो डीएम जो मैट्रिक्स होते हैं, और इस जर्नी में अधिकांश डीएम मैट्रिक्स ही होते हैं, मटेरियलिस्टिक ही होते हैं। तो आज मैं उन बातों को बताऊंगी कि डीएम की awakening इतनी पेनफुली क्यों होती है। तो आइए चलते ही इस बात को जानते हैं। फर्स्ट पॉइंट है डीएम का लॉजिकल होना। हम जानते हैं कि डीएम और डीएफ बिल्कुल एक समान लगते हैं, लेकिन उनमें बहुत सी भिन्नताएं होती है। जहां डीएफ बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है, वहीं पर डीएम बहुत ज़्यादा लॉजिकल होते हैं, तर्क वितर्क करते हैं। डिवाइन की बातों पर, spiritual बातों पर वो ना तो इंटरेस्ट लेते हैं, ना बात करना चाहते हैं, क्योंकि वो हमेशा थ्री डी की चीज़ों से प्रभावित रहते हैं। Money, job, service, business, family life, इन पर उनका ध्यान बहुत ज़्यादा होता है। इसी वजह से वो कभी भी spiritual बातों को सर्च नहीं करते, उनमें इंटरेस्ट नहीं दिखाते।
क्योंकि उनको डिजाइन ही इस तरह किया गया है कि वो लॉजिकल माइंड के होते हैं, दिल से ज़्यादा दिमाग की सुनते हैं और उसी पर काम भी करते हैं। इसीलिए डीएफ चाहे उनसे कितनी भी spiritual बातें करें, अपने कनेक्शन के बारे में भी उनको समझाने की कोशिश करे, डिवाइन के बारे में बातें करने की कोशिश करे, लेकिन वो सुनना नहीं चाहते और न ही उनमें इंटरेस्ट दिखाते हैं। इसीलिए डीएम की awakening में लेट होता है। सेकंड पॉइंट है high ego. DM high ego के लिए जाने जाते हैं। डीएम जब डीएफ को नकार कर, उन्हें छोड़कर थर्ड पार्टी को चुनते हैं या मैरिज कर लेते हैं, तो इसके पीछे बहुत से कारण होते हैं। एक तो फैमिली का या सोसाइटी का जो उन पर दबाव होता है, दूसरा मजबूरीवश वो थर्ड पार्टी में जाते हैं। लेकिन बहुत से डीएम जिनमें ईगो इशू होता है, जिनका मानना यही होता है कि मुझे तो डीएफ की जैसे कोई भी मिल जाएगी, और इसी वजह से जब वो थर्ड पार्टी में जाते हैं तो वहाँ पर नाउम्मीद हो जाते हैं। जैसी उम्मीद करके वो जाते हैं वो चीज़ें वहाँ मिलती नहीं। पहली बात तो कार्मिक के साथ उनकी एनर्जी मैच नहीं होती और कार्मिक उनकी वैल्यू नहीं करते, उनके भावनाओं को समझते नहीं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा डीएम हर्ट होते हैं, ट्रिगर होते हैं कार्मिक के द्वारा, और वहाँ पर वो पहली बार अपनी डीएफ के बारे में सोचना शुरू करते हैं। कार्मिक और डीएफ में कंपेयर करना शुरू करते हैं कि आखिर डीएफ क्या थी उनके लिए और कार्मिक क्या है। यहाँ से उनकी awakening शुरू होती है। थर्ड पॉइंट है ट्रस्ट इशू। डीएम को ट्रस्ट इशू भी होता है। वो किसी भी बात पर जल्द विश्वास नहीं करते क्योंकि वो लॉजिकल माइंड के होते हैं। थ्री डी की चीज़ें उनको बहुत प्रभावित करती है क्योंकि उनके लोअर चक्रास एक्टिवेट होते हैं। ज़मीनी चीज़ों से जुड़कर ज़्यादा काम करना पसंद करते हैं। इसीलिए हायर लेवल की बातें, फाइव डी की बातें उनको समझ नहीं आती। जहाँ तक बात है डीएफ की, वो बहुत ज़्यादा spiritual होती है, इसी वजह से डिवाइन से बहुत जल्द कनेक्ट हो जाती है। लेकिन डीएम विश्वास नहीं कर पाते।
डीएफ चाहे कितना भी उनको इस कनेक्शन के बारे में बताने की कोशिश करे, डिवाइन चाहे कितने भी साइन एंड सिम्टम्स उनको दिखाने की कोशिश करे, लेकिन उनका विश्वास जो इस पर नहीं होता, इसकी वजह से वो इस जर्नी में भटकते हैं। क्योंकि अगर किसी इंसान को बताया जा रहा है कि सामने मंदिर है और रास्ता ये है, लेकिन अगर वो इंसान जाना ही ना चाहे तो कोई क्या करेगा। वही बात होती है डीएम की कि उनको रास्ता तो दिखाया जाता है मंदिर तक पहुंचने का, लेकिन वो उस रास्ते पर ही विश्वास नहीं करते। इसी वजह से जब उनको ट्रिगर्स मिलते हैं कार्मिक के द्वारा तो बहुत ज़्यादा हर्ट हो जाते हैं और उनकी सिचुएशन बहुत ज़्यादा पेनफुली हो जाती है। फोर्थ पॉइंट है डीएम का कार्मिक कनेक्शन। डीएम का पास्ट कर्मा, उनका कार्मिक कनेक्शन, और यही जिम्मेदार है डीएम के लिए कि वो उनकी awakening करवाए, ट्रिगर दे दे के, क्योंकि कार्मिक को रखा ही इसलिए गया है ताकि वो डीएम को टारगेट करे। तो यहाँ पर सिचुएशन ये होती है कि जब डीएफ साधना करना शुरू करती है, खुद को हील और बैलेंस करना शुरू करती है, तो उसका इफेक्ट यहाँ पर पड़ता है और डीएम भी awakening में आना शुरू होते हैं। और यहाँ पर उनकी लाइफ में ये होता है कि जो उनके कार्मिक होते हैं वो उनको ट्रिगर देना शुरू कर देते हैं और ये इतना ज़्यादा पेनफुली होता है कि डीएम उसे सह नहीं पाते। हालांकि जो उनका कार्मिक कनेक्शन है वो उनके लिए बहुत बड़ी प्राथमिकता है, उसको बचाने के लिए या उसे संवारने के लिए बहुत कोशिश करते हैं, खासकर वो डीएम जिनकी मैरिज हो गई है, जिनके परिवार है, बच्चे हैं, क्योंकि बच्चे उनकी बड़ी कमजोरी है और परिवार टूट रहा है, घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, पत्नी के साथ अनबन हो रहे हैं। इस वजह से वो इस कनेक्शन को सुधारने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन इसके विपरीत कार्मिक किसी भी रीति से कंट्रोल होती ही नहीं, वो डीएम को ट्रिगर देते ही जाते हैं और इस वजह से डीएम की सिचुएशन बहुत पेनफुली हो जाती है, क्योंकि वो लगातार उसी कनेक्शन के पीछे पड़े रहते हैं कि मैं इसे कैसे सुधारूं। और जितना ज़्यादा वो उनके पीछे भागते हैं उतना ज़्यादा कार्मिक उनसे भागते हैं और उतना ही ज़्यादा उनको ट्रिगर देते हैं। तो ये सिचुएशन है कि डीएम की awakening बहुत पेनफुली होती है। फिफ्थ पॉइंट है, एक्सेप्ट नहीं करते।
डीएम की सबसे ज़्यादा समस्या ये होती है कि वो जल्द से जल्द एक्सेप्ट नहीं करते किसी भी बात को। अगर उनको डिवाइन इस twin flame जर्नी के बारे में संकेत दे रहे हैं, डीएफ के बारे में बता रहे हैं, उनके सोल कनेक्शन के विषय में बता रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी डीएम इस पर विश्वास नहीं करते। डीएम को भी twin flame जर्नी के साइन एंड सिम्टम्स मिलते हैं और तब मिलते हैं जब डीएफ अपनी साधना के चरम बिंदु पर होती है, जब उसकी awakening पूरी होने वाली होती है, जब डिवाइन से सोल मर्जिंग होने वाली होती है, उस वक्त डीएम की awakening शुरू हो चुकी होती है। उनको भी twin flame जर्नी के सारे साइन एंड सिम्टम दिखने शुरू हो जाते हैं, खासकर Shiv Shakti, Radhe Krishna, angelic numbers, synchronicity, ये सब कुछ उनको दिखते हैं, लेकिन वो विश्वास नहीं कर पाते। इसी वजह से वो और भी ज़्यादा पेनफुली सिचुएशन में चले जाते हैं, क्योंकि जब तक आप किसी बात को स्वीकार करोगे ही नहीं, उस पर काम कैसे करोगे। उनके लिए सच यही है कि उनका थ्री डी लाइफ, उनका कार्मिक अकाउंट, ये जो उनकी जिम्मेदारी है, और वो ये सोचते हैं कि इन्हीं के साथ उनको जीवन पर्यंत रहना है, लेकिन वो ये नहीं जान पाते कि डिवाइन उनको बार-बार ये संकेत दे रहे हैं कि तुम्हारा सोल कनेक्शन डीएफ के साथ है, लेकिन वो विश्वास नहीं कर पाते, एक्सेप्ट नहीं कर पाते, और इसी वजह से उनकी परिस्थिति और भी कठिन होती जाती है, पेनफुली होती जाती है। सिक्स पॉइंट है लाइफ में प्रॉब्लम्स। जब लगातार थर्ड पार्टी डीएम को ट्रिगर कर रही होती है और उस वजह से डीएम बहुत ज़्यादा एनर्जी लेवल पर ड्रेन हो जाते हैं, लो वाइब्रेशन में चले जाते हैं, उनके सारे चक्रास ब्लॉक होने शुरू हो जाते हैं, वो पूरी रीति से वुंडेड हो जाते हैं, बहुत से ब्लॉकेजेस आ जाते हैं उनके भीतर, और वहाँ से शुरू होता है उनका पतन। फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली क्राइसिस से होकर गुजरते हैं। मानसिक रूप से उनको सुकून नहीं मिलता, शांति नहीं मिलती, सिर्फ एक दौड़ में दौड़ते रहते हैं। फिजिकली वो बहुत ज़्यादा थके हुए महसूस करते हैं, अस्वस्थ भी हो जाते हैं। फाइनेंशियली उनको अपने जॉब में, सर्विस में या बिजनेस में बहुत से लॉस होते हैं। तो हर जगह से जब उनको हानि ही दिखाई देती है तो उस वक्त वो पूरी रीति से हताश और निराश हो जाते हैं।
और उस वक्त वो इस बात पर सोचने लगते हैं कि पहले उनकी लाइफ क्या थी जब वो डीएफ के साथ थे और अब क्या है जब वो कार्मिक के साथ है। तो यहाँ से जो उनकी awakening शुरू होती है कि जो ट्रिगर्स उनको मिल रहे हैं उसकी वजह से उनकी सिचुएशन और भी ज़्यादा पेनफुली हो गई है। सेवन्थ पॉइंट है, दर्द छिपाते हैं। डीएम की सबसे बड़ी विशेषता कि वो अपने दर्द को छिपाते हैं। जिस प्रकार डीएफ ये कहती है कि डीएम को कभी दर्द नहीं होता, ये सच्चाई नहीं है। डीएम को दर्द होता है और बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन ये उनकी विशेषता है कि उस दर्द को भी वो छिपा लेते हैं। कभी आपने डीएम को रोते हुए देखा है? बहुत कम देखा होगा, क्योंकि ज़्यादातर डीएम तो रोते ही नहीं। लेकिन वो रोते भी हैं तो dark night of the soul में, जब उस अकेलेपन का सामना कर रहे होते हैं तब वो अपने डीएफ को याद करके रोते हैं और ज़्यादातर वो अपने दर्द को अपने ही अंदर रखते हैं। ना तो वो कभी अपने डीएफ को बताते हैं, ना कभी कार्मिक को, क्योंकि कार्मिक उनके साथ होकर भी उनके साथ नहीं होते, ना उनकी वैल्यू करते हैं और न ही उनकी भावनाओं को समझते हैं। दूसरी ओर डीएफ भी उनके साथ नहीं होती, तो इस अकेलेपन में उनका दर्द और ज़्यादा बढ़ जाता है। इंसान जब रोता है तो उसकी आंखों में जो आंसू बहते हैं उसकी वजह से उनके दर्द भी बह जाते हैं, लेकिन डीएम जो ज़्यादा रोते नहीं, इसी वजह से वो अपने दर्द को अपने ही अंदर रखते हैं। इसी वजह से उनका दर्द और ज़्यादा बढ़ जाता है, उनकी सिचुएशन और ज़्यादा पेनफुली हो जाती है। एट्थ पॉइंट है एडिक्शन के शिकार। डीएम का दर्द जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसे छिपाने के लिए या दबाने के लिए वो एडिक्शन का सहारा लेने लगते हैं। डीएम की एक आदत होती है कि वो कभी भी अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस नहीं करते, चाहे अच्छी या बुरी। अगर उनको दर्द भी हो रहा है तो वो कभी किसी को नहीं बताएंगे, उसे अपने आप ही हैंडल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। इसी वजह से वो एडिक्शन के शिकार हो जाते हैं। सिगरेट, शराब, ड्रग्स आदि चीज़ों का सेवन करने लगते हैं। उनको ऐसा लगता है कि इनके सेवन से कुछ समय के लिए वो इस दर्द से बाहर आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता, उल्टा इन्हीं चीज़ों के वो आदी हो जाते हैं। उनका सेकंड चक्र, सैक्रल चक्र जो अनबैलेंस होता है, इस वजह से भी वो एडिक्शन के शिकार हो जाते हैं। एक और जहां थर्ड पार्टी उन्हें समझ नहीं रही है, उनके भावनाओं को वो बिल्कुल भी वैल्यू नहीं देती और दूसरी ओर डीएफ की ओर से भी उनको एनर्जी नहीं मिल रही है। तो यहाँ पर दोनों तरफ से डीएम हताश और निराश हो जाते हैं और इसी वजह से उनकी सिचुएशन और भी ज़्यादा पेनफुली हो जाती है और एडिक्शन के शिकार हो जाते हैं। नाइन्थ पॉइंट है डिवाइन कनेक्शन। जिस प्रकार डीएफ बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है, स्पिरिचुअल होती है, डिवाइन से कनेक्ट होती है और डिवाइन के द्वारा दिए गए साइन और सिम्टम्स को समझती है, इस twin flame जर्नी को सर्च करती है, जानती है कि inner work करना है और उसके बाद वो खुद पर काम करके खुद को हील कर लेती है, खुद को बैलेंस कर लेती है, डिवाइन से सोल मर्जिंग कर लेती है। लेकिन डीएम की ये स्थिति होती है कि वो डिवाइन के साथ इस डीप कनेक्शन को पहचान ही नहीं पाते। वो ऊपर ऊपर से कितना भी कहे कि मैं ईश्वर पर विश्वास करता हूँ, लेकिन गहराई से वो कभी भी डिवाइन से जुड़ नहीं पाते। खासकर वो मैट्रिक्स डीएम जो हमेशा थ्री की चीज़ों के पीछे भागते हैं। तो जब उनकी ज़िंदगी में ट्रिगर्स शुरू होते हैं तो पहले तो वो बहुत छोटे-छोटे होते हैं। इसका मैं एक उदाहरण बताती हूँ कि एक छोटा बच्चा जब पहली बार गलती करता है तो पापा उसे समझाते हैं, बेटा ये गलत बात है, ऐसा नहीं करना। फिर भी बच्चा नहीं समझता। दूसरी बार वो फिर गलती करता है, पापा नाराज़ होते हैं, उसका कान खींचकर बोलते हैं, अब करोगे तो सज़ा दूंगा। फिर भी बच्चा नहीं समझता। अब तीसरी बार जब बच्चा गलती करता है तो पापा उसको एक थप्पड़ जड़ते हैं और कहते हैं, मैंने कहा था ना कि मैं सज़ा दूंगा। तब बच्चे को समझ में आता है कि मैंने गलती की थी। तो ऐसी ही स्थिति होती है डीएम की। जब उनकी ज़िंदगी में इतने क्राइसिस हो रहे होते हैं, फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली, तब भी वो नहीं समझते। थर्ड पार्टी के द्वारा उनको इतने ट्रिगर्स मिल रहे होते हैं, उसके बाद भी वो नहीं समझते। डिवाइन उनको इतने साइन एंड सिम्टम्स दे रहे होते हैं इस जर्नी के बारे में, डीएफ के साथ सोल कनेक्शन के बारे में, फिर भी वो नहीं समझते। उनका फेथ आ ही नहीं पाता, वो विश्वास कर ही नहीं पाते। तो जब छोटे-छोटे ट्रिगर्स के द्वारा भी वो नहीं समझते, तब आता है टावर मोमेंट, जिसे हम कहते हैं कि पापा ने बच्चे को थप्पड़ जड़ा। तब डीएम को होश आता है। जब उनकी ज़िंदगी में ऐसे बड़े-बड़े मामले होने लगते हैं, जब उनकी फैमिली लाइफ में हंगामा मच जाता है, उनकी फैमिली तितर-बितर होने लगती है, वाइफ बच्चे को लेकर भाग रही होती है, मानसिक रूप से वो पूरी रीति से परेशान हो चुके होते हैं, उनके काम काज में कोई सफलता नहीं दिखाई देती, लॉस ही लॉस उनको होता है, तब उनको समझ में आता है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। उस वक्त वो डीएफ के बारे में सोचते हैं कि आखिर डीएफ जब उनकी लाइफ में थी तो उनके साथ कितना कुछ अच्छा होता था। वो हाई वाइब्रेशन में रहते थे, वो अच्छी से अच्छी चीज़ों को मैनिफेस्ट करते थे, उनकी ज़िंदगी में सब कुछ इतना आसान था, लेकिन अब सब कुछ इतना मुश्किल क्यों हो गया है? तब उनको ये सोल कनेक्शन समझ में आने लगता है। तो वास्तव में जो ट्रिगर्स मिलते हैं वो कार्मिक के द्वारा भी उनको मिलते हैं, लेकिन डिवाइन उनको ये ट्रिगर दिलवाते हैं, जिसके द्वारा डीएम को ये बातें समझ में आनी शुरू होती है इस जर्नी के बारे में और डीएफ के साथ सोल कनेक्शन के बारे में। तब वो डीएफ की ओर मुड़ते हैं। तो प्रियो, ये वो सारी बातें हैं जो बताते हैं कि डीएम की awakening बहुत ज़्यादा पेनफुली होती है। अगर हम बात करें डीएफ की, उनसे कंपेयर करें तो डीएफ लाख गुना उनसे अच्छे सिचुएशन में है, क्योंकि डीएफ हमेशा डिवाइन से कनेक्ट रहती है, डीपली वो स्पिरिचुअल बातों को समझ पाती है, सर्च कर पाती है, खुद पर काम कर पाती है और खुद को हील और बैलेंस कर लेती है। और इसी वजह से वो अपनी जर्नी पहले पूरी करती है और इसी वजह से कि उन्होंने अपनी साधना पूरी की है, डीएम की awakening शुरू होती है। क्योंकि डीएम का ईगो जो उन्हें सच्चाई को स्वीकार करने नहीं देता, तो उनकी ईगो को एंड करने के लिए कार्मिक को रखा गया है जो लगातार उनको ट्रिगर देते रहते हैं। दूसरी ओर डीएफ जो डिवाइन से सोल मर्जिंग कर लेती है, इस वजह से वो डीएम को भाव नहीं देती। अगर डीएम आना भी चाहे वापस तो डीएफ के द्वारा उनको वो पहले वाला भाव नहीं मिलता, वो तवज्जो नहीं मिलती, जिसकी वजह से डीएम और ज़्यादा ट्रिगर होते हैं, हर्ट होते हैं और इसी वजह से उनकी awakening होती है। लेकिन awakening दोनों की होती है, दोनों की ही जर्नी पूरी होती है। बस फ़र्क इतना है कि डीएम की थोड़ी पेनफुली सिचुएशन में होती है, क्योंकि वो जल्दी विश्वास नहीं करते, सच्चाई को स्वीकार नहीं करते, उनका ईगो जो उन्हें सच्चाई को स्वीकार करने नहीं देता। लेकिन जब ट्रिगर्स अधिक मिलने लगते हैं, टावर मोमेंट आने लगते हैं, तब उनको विश्वास करना पड़ता है डिवाइन पर, अपने इस सोल कनेक्शन पर, डीएफ पर, तब वो पूरी रीति से awakening में आते हैं। तो इस प्रकार दोनों ही सोल अपनी अपनी जर्नी को पूरी करती है और मदर अर्थ को सर्व करती है। तो प्रियो, जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं, होप्स वो आपको हेल्प करे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।